वेल्कम टू इशानी वीडियो कर दीजेगा ताकि हमें appreciation मिलते रहें और हम आपको ऐसे ही real or interesting update प्रोइट कराते रहें आपको आज की episode में देखने को मिलाई होगा कि यहाँ पर अंगल और सिस्टी दोनों एक साथ में जाते हैं अपने घर पर और वहीं पर आते हैं एक बाबाजी जो कि यहाँ पर कुंडली देखकर बताने वाले होते हैं सारे गुंड की आखिर में कब निकल सकते हैं यहाँ पर शादी की डिट और उसके साथ-साथ यहाँ पर कुछ कुंडली में गडबड है या फिर नहीं तो उसके बाद में जैसे ही यहाँ पर बाबा जी की तरफ से खुलासा किया जाता है कि आखिर में यहाँ पर सिस्टी के योग में दो शादी है लेकिन यह सिर्फ बात अंगद को बताई जाती है और अंगद यहाँ पर फैसला लेता है और बताता है बाबा जी को कि आखिर में आप ये बात किसी को मत बताईएगा मैं अपने हिसाब से हैं हैंडल कर लूँगा और मुझे सब कुछ पता है इस चीजों के बारे में और वहीं दूसरे तरफ आप सब को देखने को मिला कि यहाँ पर अब सिस्टी जोर देते वे नजर आई अंगद के ओपर कि आखिर में तुम बता दो यहाँ पर अपनी फैमिली वालोंको कि मेरी शादी हो चुकी है लेकिन अंगद यहाँ पर सही समय का वेट कर रहा है लेकिन दूसरे तरफ सिस्टी को ये पूरी तरसे डर है कि आखिर में बाहर से पता ना चल जा है नवेली और गौतम के पास में वही गौतम और नवेली के हाथ में एक सबसे बड़ा सबूत लगता है वो भी यहाँ पर सिस्टी का पैन कार्ट जिसमें सिस्टी के अलग-अलग नाम होते हैं आने वाले एपिसूड में आप सबको यही ट्विस्ट देखने को मिलने वाला है कि आप बखेडा खड़े करने वाले हैं एक तरफ यहाँ पर सिस्टी के साथ में गौतम और नवेली और वहीं दूसरी तरफ यहाँ पर कल्यानी अब आखिर में सिस्टी इन सभी चीज़ों का सामना कर पाई गया फिर नई कमेंट करके जरूर बताईएगा और एक लाइक जरूर करतीजेगा ताकि हमें अप्रिसेशन मिलते रहे और हम आपको ऐसी ही रियल और इंटरस्टिंग अपडेट प्रोइट कराते रहें थैंक्यू